हेलो दोस्तों, D I C G C bill twenty twenty one को cabinet ने अप्रूवल दे दिया है। अब इसे पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करा जाएगा। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। तो D I C G C bill क्यों लाया गया है? तो ट्वेंटी नाइनटीन में Punjab and Maharashtra bank fail होता है, उसके कुछ ही समय के कुछ ही दिनों के बाद येस बैंक और फिर लक्ष्मी बैंक भी फेल होती है, जिससे जिससे काफ़ी ज़्यादा हड़कंप मच जाता है पब्लिक जो होती है जिन जिन्होंने अपना पैसा जमा कर रखा था वहाँ पे। यानी जब कोई बैंक स्ट्रेस में होती है ना, तो जो आर बी आई होती है उस पर मोरेटोरियम लगा देती है, यानी पाबंद पाबंदी लगा देती है कि ना आप आगे अब लोन दे सकते हो और ना ही आपके जो कस्टमर है अप, अपना ही पैसा वो विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो इससे ज़्यादा काफ़ी इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डर हो गया था लोगों में। यानी जिन लोगों ने अपना जीवन पूंजी, कुछ लोगों ने इनफैक्ट काफ़ी सारे पैसे जो होते हैं नॉर्मल पब्लिक उन बैंकों में जमा कर रखी होती है, तो वो अपना ही पैसे विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो इसकी वजह से तो डर तो बैठेगा ही लोगों में। तो इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए बिल लाया गया है। तो D I C G C होता क्या है इसके बारे में पहले हम जानते हैं। तो जैसे हम और आप हेल्थ इंश्योरेंस करवाते हैं, स्वास्थ्य बीमा कराते हैं या फिर गाड़ियों का बीमा करवाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि जैसे तो उसमें हम कुछ प्रीमियम भर रहे होते हैं महीनों में या सालों सालों में। तो जब हमारा एक्सीडेंट हो जाता है, यानी गाड़ी का कुछ एक्सीडेंट हो जाए या फिर हमारा स्वास्थ्य काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाए, तो उस समय ये कंपनियां आके हमें पैसे देती है, मदद करती है हमारी। उसी तरह से बैंकों का इंश्योरेंस होता है, यानी जो बैंक होती है वो अपना बीमा कराती है। उस जैसे health insurance L I C company में होता है, एल आई सी जैसे कंपनी में होता है, तो उसी तरह से जो बैंकों का इंश्योरेंस होता है उसे हम D I C G C कहते हैं। यानी कि जो डी आई सी यानी Deposit Insurance, यानी जो जमा करा हुआ पैसा हुआ है उसका बीमा, और क्रेडिट गारंटी यानी आपको पैसे लौटाने की गारंटी ले रही है ये कंपनी। तो जैसे तो बैंकों का एक्सीडेंट क्या होता है, तो बैंक जैसे एक नॉर्मल कंपनी है और उनका काम धंधा क्या है कि वो कुछ ग्राहकों से पैसा जमा लेते हैं और फिर कुछ लोगों को वो लोन देते हैं, और लोन से जो पैसा मिलता है वो उनका प्रॉफिट होता है और वो फिर उन कस्टमर को जिन्होंने वहाँ पे पैसा जमा करा था उसको लौटाते हैं। तो इनका एक्सीडेंट क्या होगा कि जब ये कुछ ऐसे लोगों को लोन दे देते हैं या फिर पर्सन को या फिर किसी कंपनी को ऐसे लोगों को लोन देते हैं जो कि उनको पैसे नहीं लौटा पा रहे हैं, तो जब इनके पास प्रॉफिट नहीं होगा तो उन ग्राहकों को यानी जिन्होंने पैसा जमा करा था उनको लौटा नहीं पाएंगे। तो यही होता है बैंकों का एक्सीडेंट होना। तो उस समय जो ये कॉरपोरेशन होगी यानी ये कंपनी होगी वो आकर के बीमा प्रोवाइड करेगी, जिन्होंने जमा करा था पैसे उनको पैसे लौटाएगी। तो ये प्रावधान है। तो D I C G C क्या है, आर बी आई का एक सब्सिडरी है, यानी आर बी आई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इनका माँ बाप है। और D I C G C कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये नाइनटीन सिक्सटी वन के ही एक एक्ट के तहत पास किया गया था इसे, और ये तभी से चलता आ रहा है। और इसके अंदर सारे बैंकों को इंश्योरेंस मिलती है, चाहे चाहे वो कमर्शियल बैंक हो, कमर्शियल बैंक के अंदर पब्लिक सेक्टर बैंक हो लाइक किस एस बी आई हो, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, पंजाब नेशनल बैंक हो, या फिर कोई प्राइवेट सेक्टर बैंक है आई सी आई सी आई, एच डी एफ सी, या फिर कोई ग्रामीण बैंक है, फॉरेन बैंक, विदेशी बैंकों के अगर कुछ इंडिया में ब्रांचेस है, स्मॉल फाइनेंस बैंक होगा, या फिर पेमेंट बैंक लाइक कि पेटीएम हो गया, कोऑपरेटिव बैंक लाइक कि पंजाब एंड महाराष्ट्र बैंक, तो इन सब में किसी ने भी अगर अपना पैसा जमा कर रखा है तो उनको कुछ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती थी ये कंपनी। और इसमें डिपॉजिट यानी कि ऐसा कुछ नहीं है, अगर आपका एफ डी भी है इन बैंकों में, एफ डी है या फिर आपका सेविंग डिपॉजिट है या फिर करंट डिपॉजिट है, रिकरिंग डिपॉजिट है, तो इन सब पे इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है ये कंपनी। और इसमें क्या था, अभी तक एक लाख तक का ही इंश्योरेंस प्रोवाइड करती थी, यानी कि अगर आपने इसमें बैंकों में कितना भी पैसा जमा कर रखा हो, लेकिन अगर वो बैंक जो है बर्बाद होती है, वो फेल होती है, तो उसमें सिर्फ आपको एक लाख तक का ही कवरेज मिलता था। और इसमें एक और दिक्कत ये हो रही थी कि जो अगर बैंक फेल हुआ तो उसकी जो लिक्विडेशन प्रोसेस होती थी, यानी मान लो आपके कोई कंपनी है, अगर वो उसकी प्रॉफिट कम हो रही है, वो फेल हो रही है, तो उस, उसको क्या करा जाता है कि उसकी जो प्रॉपर्टी होती है या फिर उनके पास जो बचे हुए पैसे होते हैं उनको बेचा जाता है और फिर जो उनके कर्जदार होते हैं उनको कर्जा लौटाया जाता है। तो उसी प्रकार से इन बैंकों को, बैंकों की प्रॉपर्टी और उनके पैसों को बेचा जाता था और उसके बाद ग्राहकों को पैसा लौटाया जाता था। तो इन सब प्रोसेस में क्या हो रहा था, आठ दस साल लग जा रहे थे। तो एक तो भैया जिन जिनको जिन्होंने पैसे जमा कर रखे हैं उसके आप सिर्फ एक ही लाख रुपए लौटा रहे हो और उसमें भी आठ दस साल लगा रहे हो, तो इससे क्या हो रहा था, ग्राहकों में काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट जो है कम हो रहा था। तो इन्हीं चीज़ों को सॉल्व करने के लिए ये बिल लाया गया है। तो इस बिल लाने के पहले पिछले साल ही जो एक लाख का इंश्योरेंस था उसको बढ़ा करके पाँच लाख कर दिया गया था दो हज़ार बीस के बजट में, लेकिन उसमें जो है उस उसमें पैस ये प्रोसेस की गारंटी नहीं दी गई थी, यानी पाँच लाख तो मिलेंगे लेकिन उसमें भी आठ दस साल लगे या जितना लगे उसकी कोई गारंटी नहीं थी। तो अभी जो बिल पास होगा, यानी बिल जो अमेंडमेंट करी जाएगी एग्जिस्टिंग बिल में जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, तो उसमें नया प्रावधान क्या किया गया है कि जो पाँच लाख का इंश्योरेंस होगा वो आपको नब्बे दिन के अंदर ही मिलेगी, ये गारंटी ले रही है D I C G C. और दूसरी चीज़ ये कि जो बैंकें थी तो जो बैंकों को प्रीमियम भरना था, तो पहले जो था हर सौ रुपये अगर डिपॉजिट होती है, हंड्रेड रुपीज़ डिपॉजिट करी जाती है इन बैंकों में, तो उनको दस पैसे एज ए प्रीमियम भरना पड़ता था D I C G C को। इसको बढ़ा दिया गया है ताकि जो कवरेज, क्योंकि ऑब्वियसली जब एक लाख से पाँच लाख कवरेज किया गया है तो प्रीमियम तो ज़्यादा होगा ही, तो उसीलिए अब हर सौ रुपये पे बारह पैसे मिनिमम और ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह पैसे उनको प्रीमियम एज ए प्रीमियम भरना पड़ेगा D I C G C पे हर बैंकों को, तो इस इससे कवरेज ज़्यादा होगी। और फिर तीसरी क्या चीज़ करी, तीसरी क्या चीज़ है कि अगर अभी ऑलरेडी कोई बैंक है जो इन जो मोरेटोरियम में है, यानी जिन पे पाबंदी लगाई गई है, या फिर फ्यूचर में किसी पे भी पाबंदी लगाई जाती है इन किन्हीं बैंकों पे, तो उन उन दोनों कैटेगरी के बैंकों को इस बिल के तहत लाया जाएगा और उनके सारे ग्राहकों को पाँच लाख तक रुपए ती, तीन महीने के अंदर ज़रूर मिलेंगे। और पाँच लाख यानी अगर आपका उस बैंक में डिपॉजिट एक करोड़ है या फिर पचास लाख हो या फिर दस लाख हो, सिर्फ पाँच लाख तक का ही इंश्योरेंस है, उससे ज़्यादा गारंटी मतलब नहीं ले रही है ये कंपनी। और अब बात करते हैं कि इससे फ़ायदा क्या होगा कि तो फ़ायदा क्या होगा, जब लोगों का जो है ट्रस्ट बनेगा, इस पर ट्रस्ट बनेगा तो वो अपना ज़्यादा बचत करेंगे और इन बैंकों में अपना सेविंग करेंगे, डिपॉजिट करेंगे वहाँ पे। तो जब सेविंग बचत ज़्यादा होगा तो निवेश ज़्यादा होगा, यानी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा, और इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा तो क्या होगा, हमारी देश जो है तरक्की करेगी, यानी वेल्थ क्रिएशन होगा। तो बस ये इतना ही आज के लिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए शुक्रिया।